हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं हूं Chandrakant Kotecha, आपका दोस्त, और आज हम बात करेंगे कुछ और ऑर्नामेंटेशंस जैसे कण, आंदोलन, वाइब्रेशन, स्ट्रोक, Tounging एटसेट्रा। तो सबसे पहले बात करते हैं कण स्वर की। कण स्वर के लिए बहुत सारे लोगों में बहुत कंफ्यूजन है। कुछ लोग मिंड को ही कण मान लेते हैं, कुछ लोग गमक को ही कण मान लेते हैं, और कुछ लोग जो कण का डेफिनेशन देते हैं वो भी जैसे मिंड का होता है वैसे ही दे देते हैं। लेकिन कण का जब हम प्रैक्टिकल यूज करते हैं तब पता चलता है कि कण स्वर क्या है। उसका थियोरेटिकल हम देखेंगे तो आपको हो सकता है थोड़ा सा मिंड जैसा लगे, गमक जैसा लगे। अब कण स्वर की एक छोटी सी व्याख्या ये है कि यह स्पर्श स्वर है। किसी और स्वर को स्पर्श करते हुए मुख्य स्वर पे आते हैं तो उसको कण स्वर कहते हैं। जैसे हमको रे बजाना है, सा के बाद रे बजाना है, सा रे, तो ये फ्लैट बजाया, लेकिन हम ये बजाएंगे सा रे, तो ये कण के साथ बजाया, ग का कण लेते हुए हमने रे बजाया। जब वृंदावनी सारंग या तो फिर आप मियाँ मल्हार जैसे रागों की बात करें तो सारे के बाद रे आते हैं तो वो म के कण से भी रे आते हैं। सा रे म रे सा रे सा रे, तो ये जो रे सा रे प सा म रे प, तो ये मियाँ मल्हार का रे हुआ म के कण के साथ। अब आप भोपाली या तो यमन का रे लीजिए, सा रे सा ग रे नी रे, यमन में नी रे नी रे ग। तो यहाँ पे हमने जो रे लिया ये ग के कण से लिया। अब जब हम सारंग में या मियाँ मल्हार में लेते हैं तो म के स्पर्श से लेते हैं, सा रे म रे प सा रे प। अब यही कोई कण स्वर है, कौन से कण कौन से स्पर्श स्वर से लेना है वो राग के ऊपर आधारित है। देखिए आप मधुवंती राग की बात करें तो अगर आपको मधुवंती राग में कोमल ग लेना है तो तीव्र मध्यम के कण से लेना है। देखिए नी सा गा मा प। तो यहाँ तीव्र म के कण से कोमल ग बजाया है, मधुवंती राग है। तो हर एक राग में कौन से कण स्वर से कौन सा कण स्वर बजाना है राग के ऊपर आधारित है, लेकिन उसके आसपास वाले स्वर का टच लेते हुए मेन जो स्वर पे हमें जाना है वो जाना है। बस यही सिंपल डेफिनेशन है। इसके अलावा आप अगर पूरा सारे गम पद निसा कण के साथ कैसे बजाएंगे ये बजाने की आप थियरी में जाएंगे तो आप अवश्य यहाँ मींड गमक के साथ उलझ जाएंगे। तो ये पूरा सारे गम कण स्वर के साथ बजाने की प्रैक्टिस मत करें, लेकिन जब आपको लगे कि मुझे ये राग का आलाप बजाना है और उसमें अगर ये स्वर इस कण के स्वर के साथ बजाना है तो कैसे बजाएं, तो मैं थोड़ा प्रैक्टिकल ये दिखा देता हूँ। देखिए पहले ये मधुवंती की ही बात कर लेते हैं। नी सा गा। अब देखिए कोमल ग ऐसे ही विदाउट कण बजाना है तो कैसा बजेगा, नी सा गा। तो ये म के कण के बगैर आया है, नी सा गा। लेकिन अभी तीव्र म के कण के साथ कोमल ग, नी सा गा म प। तो ये तीव्र म के कण के साथ, देखिए तीव्र म बजाते हुए कोमल ग पे आते हैं, नी नी सा गा गा म प। देखिए नी सा गा म प, तीव्र म के कण के साथ कोमल ग बजता है। इसी कारण से मधुवंती का कोमल ग थोड़ा ऊपर वाला कोमल ग बजता है, थोड़ा ऊंची श्रुति वाला। लेकिन यही कोमल ग अगर आप पीलू में बजाएंगे तो बहुत कोमल वाला ग बजेगा, कम श्रुति वाला। देखिए तो यहाँ कोमल ग बहुत कोमल है, कम श्रुति वाला है। लेकिन यहाँ भी जब प के बाद कोमल ग बजाते हैं तो शुद्ध म के कण से बजाता है, प ग। यहाँ शुद्ध म का कण आते हुए कोमल ग लेते हैं। देखिए फिर से प नी नी सा रे प ग। अब यहाँ म के कण से कोमल ग बजाया है। अगर डायरेक्ट कोमल ग बजाते तो कैसा बजता है, देखिए रे प ग सा नी सा। लेकिन ये पीलू राग है, इसमें ऐसा अच्छा ही नहीं लगेगा। रे प ग नहीं अच्छा लगेगा। रे प ग सा नी सा प नी नी सा रे प ग सा नी सा। तो म का स्पर्श लेते हुए कोमल ग बजाया है। अभी शुद्ध ग में भी हम जब शुद्ध ग बजाते हैं तो उसमें भी कण ले सकते हैं। देखिए यमन राग की बात करें, नी रे ग, तो रे के ऊपर ग का स्पर्श लिया और ग के ऊपर तीव्र म का स्पर्श लिया। तो यहाँ जब हम रे बजाते हैं तो ग का कण लेते हैं और जब ग बजाते हैं तो तीव्र म का कण लेते हैं। तो यमन राग में ऐसे होता है, ये करने से अच्छा लगता है। फ्लैट भी राग ही होता है, फ्लैट नी रे ग म ग, तो ये फ्लैट लगेगा, ये फ्लैट है। अब इसमें थोड़ा ऑर्नामेंट डालिए, ये कण स्वर डालिए। तो ऑर्नामेंट डालने से राग का जो आप आलाप कर रहे हैं बहुत ही बढ़िया, बहुत स्वीट लगेगा। तो ये कर्ण स्वर का यूज यहाँ पे होता है। अभी आप भूपाली राग बजाइए। अब भूपाली राग में जब ऊपर वाला ध बजाते हैं तो सा के स्पर्श से बजाते हैं, क्योंकि नी तो वर्जित है भूपाली में। तो सारे ग प ध लेते हैं तो ऊपर के सा के स्पर्श से लेते हैं, सा रे ग प ध सा। तो यहाँ पे जो हमने ध लिया वो ऊपर वाले सा के स्पर्श से लिया है, सा का कर्ण स्वर लिया है। अब रे लिया है वो भी ग के स्पर्श से लिया है।
सा रे ग, सा रे ग ऐसा नहीं लिया है, सा रे ग प धा सा। ग रे ग रे, रे के कण से ग लिया, नीचे के स्पर्श से भी हम ले सकते हैं, नीचे का स्पर्श लेते हुए भी ऊपर वाला स्वर है रे सा। तो इस तरह से भूपाली में हमने ये जब ऊपर का ध लिया तो सा का कण लिया, जब वापिस आते हुए ग लिया तो रे का कण लिया। ठीक है, तो इस तरह से हम कण स्वर की जरूरत के हिसाब से कौन सा कण स्वर लेना है ले सकते हैं। अब राग हंस ध्वनि की बात करते हैं। पनी, पनी नहीं लिया, पनी ऐसा नहीं, पनी तो पसनी, तो सा का कण लिया है। ग प नी, सा के कण से नी लिया। जब भूपाली में सा के कण से ध लिया था, यहाँ हंस ध्वनि है, सा के कण से नी लिया। देखिए सा के कण स्वर लेते हुए नी लेते हैं कैसा अच्छा लगता है, अगर नहीं लेते हैं तो कैसा फ्लैट लगता है। सा रे, तो ये हंस ध्वनि में जब भी रे लेते हैं ग के कण स्वर से लेते हैं। अब बिना कण लिए देखिए नी बजाते हैं कैसा लग रहा है। ग प नी सा नी प ग सा रे, ये बिना कण है। अब कण के साथ ग प नी नी सा नी प ग सा रे, तो ये कण स्वर को साथ लेते हुए कितना स्वीट हो जाता है देखिए।
तो कण स्वर का ये यूज होता है। मैं प्रैक्टिकली आपको बता रहा हूं और इसी ऐसी ऐसी जगह पे ये आपको इसी इसी तरह से कण लेना है। पूरी थियरी में मत जाना, नहीं तो आप मींड गमक और कण के साथ उलझ जाएंगे। ये कण का मैं प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस दिखा रहा हूं, यही कण है, इसी को कण मानते हुए आगे आपको प्रैक्टिस करनी है। बहुत सारे लोगों ने कण क्या होता है इसके बारे में बहुत गलत गलत इंफॉर्मेशन दी है, मैंने देखा है। इसके लिए मैंने समझा कि चलो प्रैक्टिकल के साथ आपको सही कण स्वर क्या होता है बता देता हूँ। अभी देखिए, अब राग केदार की बात करते हैं। तो जब केदार में वापस आते हैं रे पर, तो नीचे वाले सा का स्पर्श स्वर लगता है। ये बहुत यूनिक है। नीचे वाले स्पर्श से स्पर्श स्वर लेते हुए जब स्वर लेना होता है, यूनिक होता है, कभी कभी होता है, लेकिन बहुत अच्छा लगता है। देखिए, सरे सा सा म ग प म प ध नि द प म प ध नि सा नि द प ध नि द प म सा रे सा। तो यहाँ पर जब रे लेते हैं तो सा का स्पर्श लेते हुए रे लेते हैं, सरे सा। ठीक है, तो इस तरह से यहाँ स्पर्श स्वर का यूज है। मधुबन में राधिका ना, यहाँ पे जो नाची थी तो ना, ये अगर बिना कर्ण स्वर के लेते हुए हम बजाएंगे तो ये आपका गलत ही होगा। ये हमीर राग की एक पहचान ही है कि ये ध लेना है तो ऐसे ही लेना है। देखिए कैसे होता है। ध नी सा नि ध नी सा, नी के कण से ध लेते हैं।
ठीक है। मधुबन में राधिका नाची धी। अब ये नी के कण से ध लिया है, अगर नहीं लेते हैं तो हमीर बनता ही नहीं है। हमीर की कैरेक्टरिस्टिक ही यही है कि जब भी ध लें नी के कण से ही लेना है। देखिए फ्लैट कैसे लगता है। त नी सा ग म ध नी सा, ये बिल्कुल अच्छा नहीं है। ग म ध नी सा, यही अच्छा लगता है। ना ची धी ना धा नि रा नी सा, तो इस तरह से नी का कण है यहाँ पर। तो ये सारी बातें हुई कण स्वर की। कभी ऊपर का स्वर भी कण स्वर के रूप में आ सकता है, कभी ऊपर का दूसरा स्वर जो जैसे मियां मल्हार में, जैसे वृंदावनी सारंग में सा के बाद रे लेना है तो डायरेक्ट ग तो है ही नहीं इसमें, तो म से रे पे आते हैं, तो दो स्वर वाला भी ये कण स्वर ले सकते हैं, लेकिन मींड से अलग है, ये बात ख्याल रखना। तो ऊपर वाला स्वर भी हो सकता है, ऊपर का दूसरा स्वर भी, तीसरा स्वर भी कर्ण स्वरूप हो सकता है, या नीचे वाला स्वर भी, जैसे केदार में रे लेते हुए सा के कण से लेते हैं, यमन में, भूपाली में या हंसध्वनि में रे का कण ग के स्पर्श से लेते हैं। दोनों एक एक बार फिर से बता देता हूं। रे के स्पर्श से, सॉरी, ग के स्पर्श से रे और सा के स्पर्श से रे। केदार रे सा, सा नो सा का स्पर्श लेते हुए रे लिया। अब नी रे ग, तो यहां ग का स्पर्श लेते हुए रे लिया। भूपाली में प ध सा रे ग, ध बजाते हैं तो सा का कण, और सा बजाते हैं तो रे का कण, और रे बजाते हैं तो ग का कण स्वर लेते हैं।
तो ये सारी बातें हुई कण स्वर की, यानी स्पर्श स्वर। अब बात करते हैं आंदोलन। कुछ स्वर आंदोलित स्वर कभी कभी कहीं कहीं कुछ कुछ राग में लगते हैं। जैसे आप सब जानते हैं कि जब हम भैरव राग बजाते हैं तो इसमें कोमल रे और कोमल ध दोनों आंदोलित है। तो उसको आंदोलित कैसे बजाते हैं, उसमें कोई स्पर्श स्वर नहीं लेना है, लेकिन पास वाले स्वर को थोड़ा हिलाते हुए मेन स्वर पे आंदोलन करना है। ये मींड से अलग है, कर्ण स्वर से अलग है, ये माइंड में रखना। तो ये हमने स्वर आंदोलित लिया। यहाँ पे ना कर्ण स्वर का यूज हुआ है, ना मींड का हुआ है, लेकिन एक ही स्वर पे खड़े रहते हुए आसपास वाले स्वर को ऐसे स्लोली हिलाते हैं तो यहाँ पे आंदोलन जैसा लगता है। अब बात करते हैं स्ट्रोक और टंगलिंग की, तत्कारी की। जब जोड़ के आलाप बजाने होते हैं तब हम पहले स्ट्रोक यूज करते हैं, बाद में इसमें गमक भी आ जाती है। देखिए कैसे।
ये स्ट्रोक है, टंग से स्ट्रोक लगता है। अब यहाँ तत्कारी कर रहे हैं तो ये ठू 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 ये होता है स्ट्रोक में। अभी तत्कारी करते हैं टंगलिंग तो तुकु तुकु हो जाता है, तुकु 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 नी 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 रे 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 ग तुकु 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 तुकु। तो ये हुआ टंगलिंग। अभी एक लिप्स के साथ टंग को हिलाते हुए दूसरा टाइप का होता है, देखिए ये दूसरी तरह का टंगलिंग है। अब गमक के साथ जोड़ जाला करते हैं, जाला। ये चार स्ट्रोक वाला है, अभी तीन वाला। यहाँ पे ये गमक का यूज हुआ है, ये गमक कहते हैं।
प प प ध ध ध नी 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 सा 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 नी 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 रे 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 गा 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 रे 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 नी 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 रे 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 सा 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 सा। तो ये यहाँ पे गमक का यूज हुआ है। यहाँ ये सब जोड़ के आलाप में यूज होते हैं। तो ये सब बात हुई। अब एक एक्स्ट्रा बात है जो कि फ्लूट में यूज ज़्यादा होती है, वो है वाइब्रेशन। फिंगर की जब वाइब्रेशन जहाँ जहाँ ज़रूर होती है वहाँ करते हैं। जैसे मैंने पहले एक बार आपको बताया था, अभी फिर से बता देता हूँ। जब आप हीरो की ट्यून बजाते हैं तो यहाँ पे फिंगर की वाइब्रेशन की जरूरत होती है। ये तो मुर्की नहीं है, खटका भी नहीं है, लेकिन एकदम वाइब्रेशन है, एक ही जगह पे वाइब्रेट करना है लंबा, तभी ये बजेगा। लेकिन आप जब नोटेशन के साथ में सा सा प ध प ध प ग सा ग रे सा, तो ये आपको हीरो की ट्यून नहीं लगेगी, ये हीरो जैसा नहीं लगेगा। अब इसमें Ornamentation डालना है तो देखिए, तो ये बात हुई वाइब्रेशन की। अभी एक और एग्जांपल देख लेते हैं। जब आप मॉर्निंग ट्यून बजाते हैं भूपाली के मिलते जुलते राग पहाड़ी में, तो यहाँ पे वाइब्रेशन का बहुत अच्छा यूज होता है। ये वाइब्रेशन से ही बच सकता है, अदरवाइज आपको मॉर्निंग ट्यून जैसा लगेगा ही नहीं। देखिए, तो यहाँ पे फिंगर का वाइब्रेशन का यूज होता है। तो ये सब बातें हैं Ornamentation की, जैसे कण, स्ट्रोक, तत्कारी, वाइब्रेशन, आंदोलन, ये सब बांसुरी की प्लेइंग में आपकी जान डाल देते हैं और स्वीटनेस को बहुत बढ़ावा देते हैं। मींड और गमक की तो हमने बात पहले कर चुके हैं, ये बाकी सारे ऑर्नामेंट्स की बात की। ये सारे ऑर्नामेंट्स आप वन बाय वन देखते हुए यूज़ करने लगेंगे तो आपकी जो बजाने की स्टाइल है बहुत स्वीट हो जाएगी। सारा गायकी अंग आपकी बांसुरी में आ जाएगा और आप कोई भी गाना बजाएंगे जैसे आपके गले में से आवाज़ निकल रही है वैसा गाना आप बजा पाएंगे। देखिए एक एग्जाम्पल, सारे ऑर्नामेंट्स का यूज करते हुए हमने ये बजाया है। अभी ये देखिए फ्लैट बजाते हैं कैसा लग रहा है, ये फ्लैट है। फ्लैट बजाना बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा, ये नोटेशन के हिसाब से है। ग ग म प ग ग ग ग म प ग ग सा सा ग रे, ये फ्लैट है। अब इसमें ऑर्नामेंट डालते हैं, सा ग ग म प ग ग ग ग सा सा रे। तो ये Ornamentation के साथ है, इतना फर्क पड़ता है। आप भी प्रैक्टिस करिए। मैंने कुछ Ornamentation के लिए गमक और खटका मुर्की के लिए स्पेशली कुछ अलंकार दिए हुए हैं लास्ट एपिसोड में। सारे अलंकार आप एकदम स्पीड में बजाएंगे, जैसे खटका मुर्की अब मैंने पहले बता चुका हूँ, फिर भी बता दे रहा हूँ। ये मुर्की हुई, सारे धा रे ग रे सारे ग म ग रे ग, ये बजाते जाएंगे तो अपने आप आपको आता जाएगा कि ये कैसे होता है।
सा रे गा मा पा धा नी सा। लगता है अलंकार जैसा, लेकिन इसमें सारी मुर्कियां भरी हुई है। तो इस मुर्की के साथ आप अलंकार बजाएंगे। मैंने ऑलरेडी एक पूरा एपिसोड इसके ऊपर दिया हुआ है। तो आपकी खटका मुर्की, इसके साथ मिंड, गमक, कण सब कुछ आपके अंदर आ जाएंगे और आपकी जो फ्लूट है वो गायकी अंग वाली हो जाएगी, बहुत बढ़िया लगेगी। प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये सब सीख लेने के बाद भी 1-2 महीने में नहीं आएगी, 1-2 साल तक इसकी एक्सरसाइज करती रहनी पड़ेगी। तो ये Ornamentation का एपिसोड आपको मैं मानता हूँ अच्छा लगा होगा। आज तक जितने भी मैंने एपिसोड्स दिए हैं बहुत सारे लोगों को बहुत पसंद आए हैं, ऐसा मुझे कमेंट्स में बताते रहते हैं, मुझे अच्छा लगता है और इसी से मुझे आपके लिए ज़्यादा मेहनत करने की प्रेरणा मिलती है। तो मैं आपके लिए हमेशा कुछ ना कुछ नया लेके आता रहता हूँ। अब मेरी इच्छा है कि नेक्स्ट टाइम अपने आप तान बनाते हैं तो खुद ब खुद तान कैसे बनाते हैं, कोई भी राग में कोई भी मात्रा से उठने वाली तान कैसे बनाते हैं, ताकि आप मुखड़ा या तो सम पकड़ सकें। तो ये तान बनाने का तरीका मैं नेक्स्ट एपिसोड में देने वाला हूँ। आशा करता हूँ आपको ये अच्छा लगा होगा। आपकी बहुत सारी कमेंट्स के लिए और बहुत सारा प्यार मुझे देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much, thanks a lot.